ओम साही राम, वेलकम टू साइंस अमरपन चानल, मैं हूँ आपके साथ में विन्नी और आज मैं experience लेकर आई हूँ कवीता जी का, जो वेस्ट बेंगॉल से है और उनका इतना ही प्यारा experience, बहुत ही अद्वत experience है, जो मैं आप लोगों के समक्ष लेकर आई हूँ, in fact हमारे life मे बहुत बड़ी बड़ी चीज़े नहीं, जो daily routine में भी हमारे साथ कुछ होता है न, तो बाबा, कैसे हमारा नुकसान होने से, हमें कैसे बचाते हैं, कैसे हमें protect करते हैं, मैं आपको पूरा उनका experience बताऊंगी, और end में जाके वो वीडियो भी add करूंगी, experience में, जो उन्हों कैसे impossible को कैसे बबा possible कर देते हैं, तो उनका experience कुछ इस तरह का है, कवीता जी का जो बेटा है, वो जिम जाता है रोज, तो अभी एक हफते पहले का ही उनका experience है, जो नो ने मेरे साथ में कल ही share किया है, तो क्या हुआ, वो बताती है कि उनका बेटा रोज जिम जाता है, और जब रात को जिम से लोटता है, तो वो आके change वगएरा, अपने night dress वगएरा पहल लेता है, तो एक हफते पहले की ही बात है, वो बताती है कि जब उनका बेटा रात को जिम से लोटा, तो उनका थोड़ा सा mind disturbed था, कुछ सोच में, क्योंकि हमारी life है, तो life में हमारे उतार कपड़े थे, जो उनके बच्चों ने उतारे थे, तो उनके ऐसे ही लिए, बिना चेक किये, मशीन के अंदर डाल दिये, जबकि वो हमेशा चेक करके ही डालती है, और उनके बेटे को ये था कि ममी ने चेक कर लिया होगा, और ममी ने ध्यान दिया नहीं, क्योंकि वो बहु बहुत अच्छे से मैनेज करती है, बहुत ध्यान से काम करती है, लेकिन कभी-कभी जब उनका माइंड खराब हो जाता है, या वो चिंता में डूब जाती है, किसी कारण से, उनका माइंड थोड़ा सा ऐसे ही रहता है, तो वो कभी-कभी ना हो जाता है, एसा, कभी-कभी हो जा रही थी जा रही थी और जब light जाती थी तो वो कपड़े as this machine में ही रहते थे आप सभी जानते हो जब हम machine लगाते हैं अगर बीच में light चली जाती है तो हम light आने का इंतजार करते हैं obviously हम उनकपड़ों को निकालते तो है नहीं तो as usual उन्होंने ऐसे ही किया और जो machine में कप machine machine के अंदर ही थे और वो काफी time तक घूमते रहे और धुलते रहे फिर जब उन्होंने कपड़े निकाले और जब वो सुखाने के लिए जा रही थी ड्राइ करकर सुखाने जा रही थी तो उन्होंने देखा कि उनकी शद पॉकेट में न कोई चीज है तो उन्होंने हैसे ह हाथ लगाया हाथ लगा कर देखा कि उसके अंदर air birds थे और वो एक दम से खबरा गई कि अरे ये क्या हो गया मुझसे और आप जानते हो कि air birds कितने महंगे आते हैं अगर local की बात की जाए तो वो इतने costly नहीं होते हैं लेकिन अगर company के होते हैं तो वो बहुत ही costly होते हैं व अगर हमने ये चीज़ खरीदी है तो उसे हम बहुत संजो के और संभाल के रखते हैं तो वो इतना tension में आ गई कि क्या हो गया और उनका बेटा बोलता है कि मम्मी आप तो हमेशा चेक करके आप डालते हो चेक करके हर चीज़े करते हो तो आपको क्या हुआ तो वो अपने आ अफॉर्ट नहीं कर सकती मैं बारा सो पंद्रा सो रुपे का ये अफॉर्ट नहीं कर सकती मैंने बहुत मश्किलों से अपने बेटे को ये दिलाया क्योंकि वो single parent है उनके husband नहीं है तो आप समझ सकते हो कि किस तरह से वो अपने घर को manage करती है तो क्या हुआ वो बाबा से ऐ और जिन्होंने नहीं सुना है उनकी डिटेल जो है उसकी जो लिंक है वो में डिस्क्रिप्शन में और प्लस कम्यूटी बॉक्स में डाल दूंगी आप जाके सुन लेना तो क्या हुआ वो मनी मन मेरा experience उन्हें याद आया कि अरे विन्नी दिदी का तो बाबा ने phone बचाया था और एक पैसा भी नहीं लगा और देखो नाली में गिरने के बाद दी कैसे बाबा ने उसे protect किया था तो उनके mind में यही चल रहा था और वो बार बार बाबा से यही कह र रही थी और जो सच्चे भगत होते हैं जो सच्चे दिल से प्रात्ना करते हैं वो कैसे बाबा नहीं सुनते तो थोड़ी देर बाद क्या हुआ? इतना पानी में रहने के बावजूत उनका जब बेटा आया उन्होंने का मम्मी अप्टेंशन मतलो चलो जो हो गया, सो हो गया आप इसे चार्जिंग पर लगाओ जब उन्होंने चार्जिंग पर लगाया बाबा का नाम लेकर तो दोनों जो एरबट्स थे वो चार्ज होने शुरू हो गए और वो पूरे फुल हो गए और वो बिल्कुल ठीक हैं आप सोचो कि जो चीज पानी में रही और वो पूरे पहले थे वो आज भी वैसे ही काम कर रहे हैं और उसकी जो वीडियो है वो मैं अब experience के last में डालूंगी जो कवीता जी ने मुझे भेजी है और आप सभी देखना आप सभी देखो कि बाबा किस तरह से लीला करते हैं किस तरह से बाबा चमतकार करते हैं और बहुत ही प्यार experience मुझे लगा उनका और हम सब जो अनुभव डालते हैं जो हमेशा मैं कहती हूँ कि आप अनुभव डालो तो देखिए जैसे कि उन्हें मेरा experience याद आया और उन्होंने बाबा से कहा तो इसी तरीके से आप सभी के experience दूसरों को हमेशा हिम्मत देते हैं मोटिवेट करते है तो इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि अपने experience डालिए कुछ वक्त निकालिए कुछ दस मिर्ट निकालिए अपने जिंदगी के अपने कुछ पल के जो experience जो अनुभव बाबा आपको देते हैं वो दुनिया तक बाबा के बच्चों तक पहुँचा आईए जिससे सब उसका ल कीता जी की मैं add करने जा रही हूँ और आप सभी देखना और इसी के साथ मैं लूँगी समापती अगर आपके कोई experience है आपके कोई अनुभव है तो आप हमारे साथ share कर सकते हैं हमारे नंबर पर आप हमें call भी कर सकते हो या आप हमें WhatsApp भी कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं न यह चीज है हना यह दोनु यह दोनु मस्चीनिंग के अंदर बनु अच्छा से प्रस बै इसका कपड़ा में जब मैं कपड़ा निकाली ठ्रब पशर्ण तो पूरा अच्छा सूगर यह अंदर का घ्रट मी मैं यह रबड़ का तो तो कितना होई जाद अलेकिन बाबा ने में बचा लिया, अभी क्या हुआ था, अभी भी इसको खोज्दे में में दक समीन लगए, इसके अंदर खोज्टी नहीं है, कपड़ा-पड़ा सब बिरेक ली नहीं है, फिर में लिनी शेकर परसु बड़े में गीया था, तो जेन्स में के अंदर पॉकेट में बड़ा था, ठीक है, यह मेरा अन्दोगा के बाबा का चमातकार सी, यह पूरा मेरा अच्छा से अच्छा निकला है, कोई इसमें कुछ नहीं होए खराब